नमस्कार मित्रों, जब भी भारतीय शास्त्रीय संगीत का जिक्र होता है तब उसमें Ustad Bismillah Khan का नाम ज़रूर याद किया जाता है। Ustad Bismillah Khan एक महान संगीतकार और शहनाई वादक थे, जिन्होंने शहनाई के क्षेत्र में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया और उन्हें कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। आज मैं आपको उनके जीवन से जुड़े कुछ तथ्य बताने जा रहा हूँ, तो वीडियो का अंत तक देखिए। धन्यवाद।
Ustad Bismillah Khan एक भारतीय संगीतकार थे जिन्हें ओबोई वर्ग के एक उपमहाद्वीपीय पवन उपकरण शहनाई को लोकप्रिय बनाने का श्रेय दिया जाता था, जबकि शहनाई का लंबे समय तक महत्व था, क्योंकि पारंपरिक समारोह में मुख्य रूप से लोक संगीत के रूप में बजाया जाता था। Ustad Bismillah Khan को इसका दर्जा बढ़ाने और इसे संगीत समारोह में लाने का श्रेय दिया जाता है। उन्हें 2001 में भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। एम एस सुब्बालक्ष्मी और रविशंकर के बाद भारत रत्न से सम्मानित होने वाले ये तीसरे शास्त्रीय संगीतकार बने। Ustad Bismillah Khan का संपूर्ण जीवन। Ustad Bismillah Khan का जन्म 21 मार्च 1916 को पारंपरिक मुस्लिम संगीतकारों के घर डुमरांव नगर में हुआ था, जो अब पूरे भारत के बिहार राज्य में स्थित है। वह पैगंबर बख्श खान और मिथन के दूसरे बेटे थे। उनके पिता बिहार के डुमरांव एस्टेट के महाराजा केशव प्रसाद सिंह के दरबार में कार्यरत दरबारी संगीतकार थे। उनके नए जन्म के समय उनके दादा रसूल बख्श खान, जो एक शहनाई वादक भी हैं, के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने बिस्मिल्लाह या अल्लाह के नाम पर कहा और उसके बाद उन्हें इस नाम से जाना जाने लगा। छह साल की उम्र में वह उत्तर प्रदेश राज्य के वाराणसी चले गए। अपने मामा अली बख्श विलायतू खान, जो कि काशी विश्वनाथ मंदिर से जुड़े हुए एक शहनाई वादक थे, से अवगत कराया। चौदह साल की उम्र में बिस्मिल्लाह खान अपने चाचा के साथ इलाहाबाद संगीत सम्मेलन में आए। Ustad Bismillah Khan का फिल्मी सफ़र। Ustad Bismillah Khan का फिल्मों में संक्षिप्त जुड़ाव था। उन्होंने विक्रम श्रीनिवास की कन्नड़ फिल्म सनादी अप्पन्ना में सुपरस्टार राजकुमार की अप्पन्ना की भूमिका के लिए शहनाई बजाई, जो एक ब्लॉकबस्टर बन गई। उन्होंने सत्यजीत रे की एक फिल्म जल सागर में अभिनय किया और विजय भट्ट की गूंज उठी शहनाई में शहनाई की आवाज़ दी। ख्याति प्राप्त निर्देशक गौतम घोष ने Ustad Bismillah Khan के जीवन के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री संगे मील से मुलाकात निर्देशित की। बिस्मिल्लाह खान की मृत्यु। 17 अगस्त 2006 को बिस्मिल्लाह खान की तबीयत बिगड़ गई और उन्हें इलाज के लिए हेरिटेज अस्पताल वाराणसी में भर्ती कराया गया। बिस्मिल्लाह खान की अंतिम इच्छा इंडिया गेट पर प्रदर्शन करना पूरा न हो सका। वह शहीदों को श्रद्धांजलि देना चाहते थे। चार दिनों के बाद 21 अगस्त 2006 को कार्डियक अरेस्ट के कारण उनका निधन हो गया। वह पांच बेटियों, तीन बेटों और बड़ी संख्या में पोते और परपोते और उनकी गोद ली हुई बेटी सोमा घोष के साथ जीते थे। भारत सरकार ने उनकी मृत्यु पर राष्ट्रीय शोक का दिन घोषित किया। शहनाई के साथ उनका शव भारतीय सेना के 21 तोपों की सलामी के साथ नीम के पेड़ के नीचे पुराने वाराणसी के फतमान दफन मैदान में दफनाया गया था। पुरस्कार और मान्यताएं।
भारत सरकार ने उन्हें 2001 में भारत रत्न से सम्मानित किया। ईरान गणराज्य ने उन्हें उन्नीस में ताहर मौसिक की उपाधि से सम्मानित किया। भारत सरकार ने उन्हें 1980 में पद्म विभूषण, उन्नीस सौ अड़सठ में पद्म भूषण और 1961 में पद्मश्री से सम्मानित किया। उन्हें भारतीय सरकार द्वारा 1956 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्हें मध्य प्रदेश सरकार द्वारा तानसेन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्होंने उन्नीस में कलकत्ता में अखिल भारतीय संगीत सम्मेलन में तीन पदक प्राप्त किए।
मान्यताएँ। बिस्मिल्लाह खान के पास मानद डॉक्टरेट थे, जिसमें बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी और विश्व भारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन शामिल हैं। बिस्मिल्लाह खान को भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा दिल्ली के लाल किले में पहले स्वतंत्रता दिवस को शहनाई बजाने के लिए आमंत्रित किया गया था। उन्होंने मॉन्ट्रियल में विश्व प्रदर्शनी में भाग लिया तथा उन्होंने कान कला महोत्सव में भी भाग लिया।
उन्होंने ओसाका व्यापार मेले में भाग लिया। इंडिया पोस्ट ने 21 अगस्त 2008 को पाँच रुपए के स्मारक टिकट जारी किए। अपने 102वें जन्मदिन पर गूगल ने बिस्मिल्लाह खान को गूगल डूडल से सम्मानित किया।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। फॉलो कीजिए मेरा Facebook page real historical facts और फॉलो कीजिए इंस्टाग्राम पे Surjit डॉट एन वाई के और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।